हेई गाईज आप ये देखी वीडियो में क्योंकि इसे देख के मेरे मुँँ में पानी आ रहा है इसे कहते है तो पोकी और मैं इधर मिच के ड्रामा देख देके पूरी अडिक्ट हो गई हूँ और ये लड़की इस तरीके से खा रही है ये वीडियो जो चला न गाईज तो म मेरे मुँ में पानी आ गया ओमाइगा ये तो पोकी राइस के कितना डिलीशियस लग रहा हो ये किस तरीके से खा रही है अब मैंने डिसाइट कर लिया है गाईज कि मैं भी इसे बना के ही रहूंगी आपको क्या लगता है कि आप लोग भी ऐसे बना सकते हो तो लेट्स ट् बता देती हूं चावल की आटे को मैंने लेकर कि उससे गरम पानी से नीड कर लिया है अब मैं इसे रोल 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 इस तरीके से कर रही हूं लंबे लंबे और इसे मैं कट करूंगी तो पोकी के साइज का और कुछ लंबे लंबे ऐसे रोल करने के बाद मैंने इस तरीक की बनाती हूं तो फिर मैंने से स्टीम मतलब बॉयल कर लिया पानी में और इस तरीके से स्टीम करेंगे गाइस मैं आप लोगों को प्रॉसस दिखा दे रहे हूं यह गरम पानी मैंने उबाल लिया और उसमें ऐसे डाल दिया अब यह जिब उपर आने लगे ना तो इसे निका अच्छ आप लिए और इस तरीके से पगा करके मैंने निकाल लिया है और मैं इसका स्पाइस बनारी हूं सेजवान मियोनी ज़र केचप और चिली के डाल करके अच्छ तरीके से पका कर और उसमें salt अकॉर्डिंक की टेस्ट अड़ कर दिया है और वह वाव यार यार ही कि तना बन के तैयार हो गया है तो पोकी तो पोकी और मैं इसे खाने चल रही हूँ देखती हो टेस्ट करती हो कैसा है बहुत टेस्टी गाइस सच में टेस्टी बना था यार आप लोग भी ट्राइ करना बाइ